हाँ सो दोस्तों, आप सभी UPSC के एनिमल लव के बारे में तो जानते ही हैं, है ना? आपको याद होगा कि प्रीलिम्स 2023 में ही आ, कुछ तीन के आसपास, तीन से ज्यादा ही प्रश्न एनिमल्स से पूछे गए थे। हालांकि अब यहाँ पर जो UPSC है ये जानवरों के आईयूसीएन स्टेटस वगैरह पर उतना गौर नहीं फरमा रही है जितना ज्यादा गौर यहाँ पे UPSC उनके व्यवहार पर फरमा रही है। ये निशाचर है या फिर ये दिन में एक्टिव रहता है, या फिर you know वो वाला क्वेश्चन तो बहुत ही भयानक है जिसमें ये पूछा गया कि इन चारों में से कौन सा जानवर है जो लकड़ी का औजार बनाकर इसे खोद करके अपने खाने के लिए कीड़े निकालता है। मतलब ये तो गजब ही हो गया था। लेकिन दोस्तों जब UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो जब ओखली में सर डाल दिया तो फिर डरना क्या। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आज फिर से एक जानवर न्यूज में आ गया है और ये है हिम तेंदुआ, snow leopard. दोस्तों ये snow leopard काहे न्यूज में आया है? इसका कारण है कि इसे kyrgyzstan ने अपना national symbol बना लिया है। जी हाँ, इसे अपना राष्ट्रीय चिन्ह बना लिया है। इससे पहले कि मैं आपको हिम तेंदुए के बारे में जानकारी दूं, थोड़ी सी जानकारी इस kyrgyzstan के बारे में भी ले लेते हैं। दोस्तों अगर हम लोग बात करें इस kyrgyzstan के बारे में तो आप देख सकते हैं कि ये जो देश है kyrgyzstan, ये आपको मध्य एशिया में मिलेगा। चलिए आपको मध्य एशिया घुमाने ले चलते हैं। ये यहाँ पे हमारा महान हिंदुस्तान, आप हमारे महान हिंदुस्तान से पश्चिम की तरफ में आएंगे तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा ऊपर हिस्से में देखना है सेंट्रल एशिया। यहाँ देखिए, ये आ चुके हैं आप सेंट्रल एशिया में। अब जब आप इस सेंट्रल एशिया की बात कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं आपको ऊपर दिखा पाकिस्तान, पाकिस्तान साउथ एशिया का है, उसके ऊपर दिखा आपको अफगानिस्तान, ये तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, कजाकिस्तान और उनके बीच में kyrgyzstan. दोस्तों आपको kyrgyzstan के बारे में मैंने पहले भी पढ़ाया है, क्योंकि kyrgyzstan के पास ही ये जो kyrgyzstan और ताजिकिस्तान के बीच में आपको फरगना वैली दिखती है, जो एप्रिकॉट वॉर है, उससे लेकर के ये जो जगह है ये काफी न्यूज में रहती है। तो आप देख सकते हैं ये सेंट्रल एशियन कंट्री है kyrgyzstan. इसके अलावा एक काम करते हैं, इसको थोड़ा सा स्लाइड्स में भी देख लेते हैं। दोस्तों जब हम लोग बात करते हैं सेंट्रल एशिया की, तो इस सेंट्रल एशिया में आप देख सकते हैं ये पांच देश आते हैं। कौन कौन से? कजाकिस्तान, kyrgyzstan, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि ये सब तो लैंडलॉक है। और हाँ भाई, लैंडलॉक वो नहीं होता जो चार, मतलब लैंडलॉक सिर्फ वो नहीं होता जो चारों तरफ से जमीन से घिरा हो। अगर कोई जमीन का टुकड़ा ऐसा है, अगर कोई देश ऐसा है जो किसी खुले समुद्र से सीमा साझा नहीं कर रहा है, तो भी उसे लैंडलॉक कहते हैं। जैसे, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो कजाकिस्तान है, तुर्कमेनिस्तान है, ये कैस्पियन सी से सीमा साझा कर रहे हैं, पर Caspian Sea is not a sea, it's a lake, geographically it's a lake. ये सारी चीजें मैं आपको वर्ल्ड मैपिंग में पढ़ाती हूँ। तो जरूरी नहीं है कि इनके चारों तरफ जमीन हो, बस ये किसी खुले महासागर से सीमा साझा ना करे।
ये सारी बातें हम वर्ल्ड मैपिंग में कर लेंगे। फिलहाल आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ कि इनमें से कौन सी, इन पांचों में से कौन सी डबली लैंडलॉक कंट्री है, इनमें से कौन सी डबल लैंडलॉक कंट्री है, उसका नाम मुझे अभी कमेंट बॉक्स में चाहिए। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, ये रहा कजाकिस्तान और उसके बाद ये रहे हमारी सेंट्रल एशियन की बाकी कंट्रीज। इसमें जब हम बात करते हैं किर्गिस्तान की, तो यहाँ पर है किर्गिस्तान, जिसकी राजधानी आपको ऊपर दिखाई दे रही है बिश्केक। किर्गिस्तान की राजधानी आपको दिखाई दे रही है बिश्केक, उसके नीचे यहाँ पे है ये फरगाना घाटी, ठीक है, जो कि हिस्सा तो उज्बेकिस्तान का है, लेकिन बिश्केक और दुशानबे के, सॉरी बिश्केक और ताजिकिस्तान के बीच बहुत ज्यादा विवादित रहता है। अब दोस्तों अगर हम लोग बात करते हैं इन सेंट्रल एशियन कंट्रीज की, तो इन सेंट्रल एशियन कंट्रीज में आपने किर्गिस्तान को तो देख लिया है। अभी किर्गिस्तान न्यूज में क्यों आया है ये मैंने आपको क्लास की स्टार्टिंग में ही बता दिया कि इसने अपने national symbol के यूज में किसे घोषित कर दिया है, snow leopard को। किसे घोषित कर दिया है, snow leopard को। अब दोस्तों हम देख सकते हैं कि जहां तक सवाल है snow leopard का, इसे हिंदी में कहते हैं हिम तेंदुआ। दोस्तों हिम तेंदुआ एक शीर्ष शिकारी होता है, मतलब कि जब आप इन्वायरमेंट इकोलॉजी में इस तरीके से पूरा चार्ट बनाते हैं ना कि शाकाहारी, उसके ऊपर मांसाहारी, फिर शीर्ष मांसाहारी, तो ये एक शीर्ष शिकारी है। हम जो बिग कैट्स की बात करते हैं, सेवन बिग कैट, उन सेवन बिग कैट में लियोपर्ड यानी कि तेंदुआ भी आता है। तेंदुए को ही हम अंग्रेजी में कहते हैं लियोपर्ड, ठीक है, तेंदुआ is leopard. तेंदुआ अलग होता है, चीता अलग होता है, ये तेंदुआ है जिसे अंग्रेजी में लियोपर्ड कहते हैं। अब दोस्तों जब हम बात करते हैं तेंदुए की, तो ये फूड चेन में, खाद्य श्रृंखला में शीर्ष पर होता है। अगर आप देखेंगे तो आप लोगों को ये जो तेंदुआ है इनके अलग-अलग प्रकार दिखेंगे। जैसे आपको दिखाई देगा भारतीय तेंदुआ, हिम तेंदुआ, क्लाउडेड लियोपर्ड और ब्लैक लियोपर्ड। ये सब अलग-अलग विशेषताओं को लिए होते हैं। तो चलिए एक एक करके इन चारों के बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं, snow leopard के बारे में ज्यादा पढ़ लेंगे। तो दोस्तों हम देख सकते हैं कि यहाँ पर जब बात आती है तेंदुए की, अगर हम बात करते हैं भारतीय तेंदुए की, तो भारतीय तेंदुआ जैसे हम कह रहे हैं सामान्य वाला, भारत में हिम तेंदुआ भी मिलता है, लेकिन सामान्य तौर पे जो आप कभी भी न्यूज में सुनते रहते हो ना, सड़क पे तेंदुआ दिखाई दिया, कुएं में तेंदुआ गिर गया, तो जो नॉर्मली तेंदुए हैं इन्हें हम भारतीय तेंदुआ कह रहे हैं, जिसका आईयूसीएन स्टेटस है वर्नरेबल, जिसे हिंदी में हम क्या कहते हैं, सुभेद्य। इसके अलावा हम देख सकते हैं कि जब हम बात करते हैं तेंदुए की, तो आपको जो सामान्य तेंदुए हैं वो तो आपको पूरे भारत में मिल जाते हैं, लेकिन जो हिम तेंदुए हैं वो हिम तेंदुए आपको स्पेशली जम्मू कश्मीर, himachal प्रदेश, उत्तराखंड, इन हिस्सों में मिलेंगे। क्यों? क्योंकि ये क्षेत्र खूब ठंडे हैं और नाम से ही स्पष्ट है ये snow leopard है तो स्नो वाले एरिया में ही रहेंगे। आप देख सकते हैं कि हमारे भारत के लद्दाख में जो हेमिस नेशनल पार्क है उसे हिम तेंदुए की वैश्विक राजधानी कहा जाता है।
दोस्तों अगर हम बात करें तेंदुए की तो हमारे देश में तेंदुओं की संख्या लगातार बढ़ रही है। हमारे देश में तेंदुओं के संरक्षण के लिए बहुत से कार्यक्रम भी चलाए जाते हैं। snow leopard ये भी वर्नरेबल है आईयूसीएन कैटेगरी में। इसके अलावा इसे साइट, सीएमएस इन सब में अलग-अलग कैटेगराइज किया गया है। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आप साइट्स पे बिल्कुल आम भाषा में मेरे साथ एक अच्छी सी वीडियो पढ़ें, इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आईयूसीएन की अलग-अलग कैटेगरीज पे आपको वीडियो मिले अच्छी सी एनिमेशन वाली, तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। आप जब कमेंट करते हैं तो मैं उन चीज़ों को पढ़ती हूँ। जैसे आप लोगों ने मुझसे कहा कि आपको ज्योग्राफी की वीडियोस ज़्यादा चाहिए जिससे आप बिल्कुल सरल शब्दों में ज्योग्राफी को जीना सीख सकें, तो मैं उस पर काम कर रही हूँ। ये आप लोगों का साथ है और आप लोगों की डिमांड ही है कि मैं अब आपको वीक में एक नहीं बल्कि वीक में चार से पांच वीडियोस देने का प्रयास कर रही हूँ। तो कमेंट कीजिए और बताइए मुझे कि आपको साइट्स, सीएमएस, आईयूसीएन की जो अलग-अलग कैटेगरीज हैं, आईयूसीएन क्या है, इसके अलावा जो अलग-अलग कन्वेंशन एनवायरनमेंट की वो पढ़नी है क्या। अब आप देख सकते हैं कि दोस्तों ये जो snow leopard है ये सीधी बात है कि ठंडे क्षेत्रों में मिलेगा। snow leopard की अगर हम बात कर रहे हैं तो आपने देख लिया भारत में himachal प्रदेश, उत्तराखंड, लद्दाख इन क्षेत्रों में मिल रहा है। उसके बाद आप देख सकते हैं एक होता है क्लाउडेड leopard. इसे क्लाउडेड leopard क्यों कहते हैं? इसे क्लाउडेड leopard इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके शरीर पर जो धब्बे हैं ना वो बाकी तेंदुओं से अलग हैं। इसके शरीर पे जो धब्बे हैं उनकी आकृति बादलों की आकृति की तरह है, क्लाउड की आकृति की तरह है, इसीलिए इसे क्लाउडेड leopard कहा जाता है। अब आप देख सकते हैं कि ये तो हमारा हो गया क्लाउडेड leopard. दोस्तों एक जो होता है वो होता है ब्लैक leopard, इसी को हम ना ब्लैक पैंथर भी कहते हैं। I don't know आप लोगों ने देखा या नहीं, बट एक कार्टून आता था जब मैं छोटी थी, that is pink panther. दोस्तों पिंक पैंथर जैसा नहीं होता है, लेकिन ब्लैक पैंथर जैसा जरूर होता है। ब्लैक पैंथर वास्तव में leopard ही होता है, तेंदुआ ही होता है, बस ये एक मेलानिस्टिक तेंदुआ होता है, ठीक है, इसलिए इसका जो पूरा कलर है ये आपको ऐसे काला दिखता है। आप देख सकते हैं कि इसका आईयूसीएन स्टेटस कैसा है। ब्लैक leopard का आईयूसीएन स्टेटस भी वर्नरेबल यानी कि सुभेद्य है। दोस्तों कई बार क्या होता है ना कि हमको चीता और तेंदुआ एक जैसे लगते हैं। चीते को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? चीता ही कहते हैं, तेंदुए को leopard बोलते हैं। तो यहाँ पे हमें हमेशा चीता और जो तेंदुआ है वो एक जैसे लगते हैं, लेकिन दोस्तों हम देख सकते हैं इन दोनों में अच्छा खासा अंतर होता है, ठीक है। आप देख सकते हैं इन दोनों के जो धब्बे हैं <coughs> वो आपको अलग-अलग तरीके से दिखाई देते हैं। तो I hope कि आप लोगों को हिम तेंदुए के बारे में कुछ जानकारी मिल गई होगी। इस टॉपिक की वजह से कौन-कौन सी चीजें न्यूज में आ गई हैं। दोस्तों इस टॉपिक की वजह से जो चीजें आप लोगों को पढ़ लेनी चाहिए वो मैं बताती हूँ कि मतलब क्योंकि ये टॉपिक न्यूज में आया है तो इससे रिलेटेड कौन-कौन से प्रश्न जो है वो अब upsc पूछ सकती है। पहली बात तो आपको तेंदुओं के बारे में पढ़ लेना चाहिए।
यानी कि लियोपर्ड, जो कि मैंने आपको अभी पढ़ा दिया। पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाती है, you can search, आप टेलीग्राम पे जाओ अपूर्वा टू थ्री लिखो, जैसे आप अपूर्वा टू थ्री लिखोगे ना टेलीग्राम पे विदाउट एनी स्पेस, तो आपको एक टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। तेंदुआ यानी कि लियोपर्ड की जहां तक बात है तो दोस्तों एक तो आपको लियोपर्ड पढ़ना होगा, इसके सभी प्रकार पढ़ने होंगे। दूसरी चीज आपको किर्गिस्तान, और ऐसा नहीं होता कि जो न्यूज में सिर्फ उसी को पढ़ो, किर्गिस्तान के साथ पूरा जो आपका सेंट्रल एशिया है, पूरा का पूरा जो मध्य एशिया है, उसका मानचित्रण, मतलब यहाँ के आसपास की नदियां, यहाँ के आसपास की जितने भी झीलें हैं, उन सारी चीजों को आपको पढ़ना पड़ेगा। तीसरी चीज, तीसरी चीज दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि भारत में national symbol कौन सा है, उससे भी आपसे प्रश्न आ सकते हैं। और क्योंकि ये न्यूज में रहा है तो आपके लिए बिग कैट्स वाला जो टॉपिक है वो भी न्यूज में आ जाता है। ठीक, चलिए, तो I hope कि आपको ये चीजें समझ में आई होंगी और आपको पता चल गया होगा कि इस न्यूज की वजह से आपके प्रीलिम्स में, आपके मेंस में किस तरीके के, you know mains में तो आप इस पॉइंट का यूज कर सकते हो जीएस पेपर नंबर थ्री में, बाकी प्रीलिम्स में कैसे प्रश्न बन सकते हैं। दोस्तों आप जानते हैं कि अगर आप अनअकैडमी प्लस पे मेरे साथ जुड़ते हैं तो आप ना केवल भूगोल को पढ़ते हैं बल्कि भूगोल को जीना सीखते हैं। दोस्तों अगर आप मेरे साथ वास्तव में भूगोल को जीना सीखना चाहते हैं, अगर आप हमारे देश के शीर्ष अध्यापकों से पढ़ना चाहते हैं, तो आप अभी जुड़ सकते हैं अनअकैडमी प्लस पर, क्योंकि ऐसा मौका फिर कहाँ मिलेगा जहां 50% डिस्काउंट के साथ छह महीनों का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन फ्री में मिलेगा। तो किसका है ये तुमको इंतजार, मैं हूं ना, और मैं ही नहीं, देश के टॉप एडुकेटर से। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑफर खत्म हो जाएगा चार जनवरी को, उसके बाद महंगाई बढ़ जाएगी, फालतू खर्चा करने से कोई मतलब है नहीं। सो अभी ले लो सब्सक्रिप्शन और डिस्काउंट कोड आप सबको पता है, अनअकैडमी पे आना है तो डिस्काउंट कोड अपूर्वा टू थ्री लगाना है। कौन सा डिस्काउंट कोड आप यूज करेंगे? Apoorva two three, A P double O R V A two three, Apoorva two three. Apoorva two three discount code का जब आप उपयोग करते हैं तभी आपको मेरा एक गाइडेंस मिल पाता है और पैसे तो बच ही जाते हैं। तो मैं आशा करती हूँ अब आपसे अगली मुलाकात होगी मेरी अनअकैडमी पर होने वाली प्लस आइकॉनिक क्लास में, जहां पे आप अपूर्वा टू थ्री कोड का उपयोग करके ही आएंगे। Thank you.